चलिए शुरू करने जा रहे हैं भारत के खनिज एवं ऊर्जा और संसाधन, जो कि economics का ये जो है टॉपिक आपका थर्ड है, है ना, जो कि जल्द ही कृषि उद्योग से, कृषि परिवहन संचरण से ये सारे क्वेश्चन हम economics से प्लेलिस्ट बना रहे हैं, आप उसमें जाके देख सकते हैं। तो आपका प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक में दिया हुआ है और teligram को ज्वाइन कर सकते हैं। और न्यूज़ में तो आ रहा है कि teligram बंद होने वाला, तो देखते हैं इंस्टा पे ही जो है आपका क्यूज करवाने की कोशिश किया जाएगा, तो जल्द ही आपको बता दिया जाएगा लिंक। तो भारत के खनिज और ऊर्जा संसाधन में हम आराम से पढ़ेंगे, इसमें कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे और इसे ख़त्म करेंगे। उसके बाद कृषि उद्योग से चलेंगे और उसके बाद दिल्ली सल्तनत हो गया, मुगल सल्तनत, हिस्ट्री का जो है बचा हुआ है वो कर देंगे। आपसे एक क्वेश्चन है कि वर्ल्ड जो वर्ल्ड ज्योग्राफी है वो करवाऊं कि नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर करेंगे, यस या नो करके जवाब देंगे इस वीडियो में, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। तो चलिए, भारत के खनिज एवं ऊर्जा संसाधन, देश की प्रथम खनिज नीति कब घोषित हुई थी? तो आपसे पूछता है कि ये जो देश की प्रथम खनिज नीति की अगर बात होगी तो 1951 बता दीजिएगा, उन्नीस सौ इक्यावन में ये घोषित हुआ था। ये सवाल हो गया। दूसरा सवाल आप देखिए कि भारत सरकार द्वारा नई खनिज नीति की घोषणा कब हुई, कब की गई? तो 2008 में की गई। तो ये सवाल पूछेगा। देखिए, देश में प्रथम खनिज नीति कब घोषित हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में। और भारत सरकार द्वारा नई खनिज नीति की घोषणा कब की गई? तो 2008 में की गई। ठीक है, ये सवाल है। अब देखिए, इसी जो है नई खनिज नीति के अंतर्गत कितने खनिजों को निजी क्षेत्र के उद्यमियों के लिए प्रतिबंध मुक्त कर दिया गया है? तो आप जानिए तेरह खनिजी जो है खनिजों को निजी क्षेत्र के जो उद्यमी होते थे, आसपास के जो हैं ग्रामीण, सॉरी निजी क्षेत्र आसपास के जो हैं जो उद्यमी जो थे बिजनेसमैन थे, उनके लिए ये प्रतिबंध मुक्त कर दिया गया है, मतलब बिजनेस कर सकते हैं तेरह खनिजों क्षेत्र में। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में घोषित राष्ट्रीय खनिज नीति में किस खनिज में निवेश के लिए निजी क्षेत्र को अनुमानित पर, अनुमति प्रदान नहीं की गई है? तो कोयला को ये प्रदान नहीं की गई है। निजी क्षेत्र वालों के लिए कोयला का जो है ये व्यापार करने का अनुमति नहीं मिली है 1993 के जो है घोषित राष्ट्रीय खनिज नीति के तहत। आपसे और सवाल पूछता है कि भारत का सर्वाधिक अभ्रक उत्पादक राज्य कौन है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं आंध्र प्रदेश है। तो अगर आपसे पूछेगा कि आंध्र प्रदेश में क्या है, तो कौन सा खनिज है, तो अभ्रक उत्पादन में आगे है हमारा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश में क्या है? अभ्रक सर्वाधिक है, ऐसे याद करिएगा। आपसे और पूछेगा भारत में कौन सा राज्य जो है खनिज पदार्थों के उत्पादन में अग्रणीय है? तो झारखंड है। तो खनिज के मामले में अगर पूछे जाए भारत में तो हमारा झारखंड राज्य जो है आगे है। तीन खनिज से युक्त भारत का एकमात्र राज्य कौन है? तो छत्तीसगढ़ है। तो देखिए टीन खनिज के मामले में अगर देखा जाए तो हमारा छत्तीसगढ़ जो है बहुत ज़्यादा है, ठीक है, एकमात्र राज्य है टीन के मामले में जो कि छत्तीसगढ़ को माना जाता है। ऐसे छोटे-छोटे तो सभी राज्यों में मिलते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन टीन के मामले में ज़्यादातर कहा जाए तो छत्तीसगढ़ एकमात्र ऐसा राज्य है हमारा भारत का जो कि टीन के लिए युक्त है, ठीक है। अगर आपसे पूछे भारत किस देश को लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात करता है तो जापान को करता है। ये सो देख रहे हैं, लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात अगर करता है तो जापान को करता है। तो भारत जो है जापान देश को लौह अयस्क जो है सर्वाधिक निर्यात करता है, समझ गए। अब देखिए भारत के किस राज्य में मोनाजाइट बहुयता बहुयता से मिलता है तो केरल। तो मोनाजाइट एक खनिज होता है, आप जानते हैं, ठीक है। ये जो मोनाजाइट होता है वो केरल में मिलता है। आपसे पूछेगा विश्व के अवरक व्यापार में भारत का योगदान कितना प्रतिशत है तो 60 प्रतिशत है। कितना प्रतिशत है तो 60 प्रतिशत है, ये जान लीजिए। तो विश्व के अवरक व्यापार में भारत का योगदान कितना प्रतिशत है? 60 प्रतिशत है। विश्व में स्वर्ण स्वर्ण की सर्वाधिक खपत वाला देश अगर कौन सा है तो चीन है। कौन सा है तो चीन है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो अगर विश्व में स्वर्ण का स्वर्ण की सर्वाधिक खपत वाला देश अगर पूछे तो चीन है। अगर आपसे पूछे विश्व के कुल स्वर्ण खपत में भारत का योगदान है कितना तो 26% है। कितना है? 26% है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। आपसे पूछे खनिज पदार्थ की दृष्टि से भारत का कौन सा क्षेत्र जो है अधिक समृद्ध है तो छोटा नागपुर पठार जो है ज़्यादा समृद्ध है। आगे सवाल है कि भारत के किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है तो मध्य प्रदेश। तो तांबा के मामले में अगर देखें सबसे बड़ा भंडार अगर आपसे पूछे भारत का कौन सा राज्य है तो हम बताएंगे एमपी मध्य प्रदेश। थोड़ा सा धुंधला है, सुनिएगा। भारत का सबसे बड़ा मैंगनीज मैंगनीज उत्पादक राज्य अगर आपसे पूछे तो उड़ीसा बता दीजिएगा। तो भारत का सबसे बड़ा मैंगनीज उत्पादक राज्य अगर आप पूछे तो उड़ीसा बता देना है। अगर आपसे पूछे भारत जो है किस खनिज के उत्पादन में आत्मनिर्भर है तो ग्रेफाइट के मामले में। तो ग्रेफाइट के मामले में क्या है हमारा भारत उत्पादन में आत्मनिर्भर है ग्रेफाइट के मामले में। ये सवाल डायरेक्ट पूछता है ना। आपसे ये भी सवाल पूछेगा कि भारतीय हीरा संस्थान जो है कहाँ स्थापित है तो सूरत में। तो आपसे पूछेगा कि भारत हीरा संस्थान अगर पूछे कहाँ स्थापित है तो सूरत में। कौन, देखिए भारत में कौन सा राज्य जो है सबसे अधिक मूल्य के खनिज उत्पादन करता है तो मध्य प्रदेश करता है, एमपी करता है। तो भारत में कौन सा राज्य जो है सबसे अधिक मूल्य के खनिज उत्पादन करता है तो मध्य प्रदेश करता है।
आपसे पूछेगा भारत में हीरे की खानें हैं कहाँ, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं मध्य प्रदेश में। कहाँ है हीरे की खानें, कहाँ है? तो हमारा मध्य प्रदेश में। ठीक है, आपसे और सवाल पूछता है भारत किस खनिज का जो है खनिज का आयात नहीं करता है, तो लौह अयस्क का जो है आयात नहीं करता है। और सवाल पूछता है कि भारत में संवैधानिक स्थिति के अनुसार खनिजों पर किसका अधिकार है, तो राज्य सरकार का अधिकार होता है। तो ये याद रखिएगा, केंद्र की बात तो अलग है, सबसे ज़्यादा अगर पूछे संवैधानिक रूप से, संवैधानिक स्थिति के अनुसार अगर पूछे खनिजों पर किसका अधिकार होता है, तो राज्य सरकार का होता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन को समझ गए होंगे ना कि भारत जो है किस खनिज का आयात नहीं करता है, तो लौह अयस्क का आयात नहीं करता है, निर्यात करता है। भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक जो है भागीदारी है किसका, तो ताप विद्युत का कितना प्रतिशत है, तो तिरसठ प्रतिशत, तिरसठ प्रतिशत माना जाता है। तो भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक अगर भागीदारी पूछे तो ताप विद्युत का है। अगर आपसे पूछे भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र क्या है, तो तारापुर है, जो कि महाराष्ट्र में एमएच में पड़ता है। तो भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र अगर आपसे पूछे तो तारापुर, जो कि कहाँ है, एमएच महाराष्ट्र में। भारत में सबसे ज्यादा ताप विद्युत उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, तो महाराष्ट्र है, आप अच्छे से जानते हैं, जो कि तारापुर आप जान ही रहे हैं। विद्युत उत्पादन करने में भी हमारा महाराष्ट्र है, मुंबई है। अगर देश में कुल विद्युत उत्पादन में ताप विद्युत का योगदान कितना है, तो 62% जो है 99% है, मतलब 63% के लमसम है, ये भी आप जानते हैं, है ना, वही है। अगर आपसे पूछे भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना जो है, है तो दार्जिलिंग जल विद्युत परियोजना है। तो ये कैसे बोलेंगे, भारत की जो है प्रथम जल विद्युत परियोजना अगर आपसे पूछेगा तो दार्जिलिंग जल विद्युत परियोजना बता दीजिएगा। तो आपसे पूछेगा कि भारत की प्रथम जल विद्युत परियोजना कौन सी है, तो दार्जिलिंग जल विद्युत परियोजना है। अगर आपसे पूछे पवन ऊर्जा के उत्पादन में भारत का जो है विश्व में कौन सा स्थान है, तो पांचवा स्थान है। कौन सा है, पांचवा स्थान माना जाता है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। आपसे और पूछेगा पवन ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में विश्व का अग्रणीय देश कौन है, तो चीन। ये सब मामले में चीन ज़्यादा आगे है। आपसे ये भी पूछेगा कि भारत में प्रथम जल विद्युत शक्ति गृह की स्थापना कब और कहाँ की गई, तो देखिए ये की गई थी अठारह सौ अंठानवे में, मतलब 1898 में, और कहाँ, दार्जिलिंग में की गई, जो कि आप जानते हैं जल विद्युत परियोजना है, जो कि प्रथम माना जाता है। भारत में विद्युत आपूर्ति सबसे पहले कहाँ शुरू हुई, तो दार्जिलिंग में ही तो हुआ, जल विद्युत जो है परियोजना खुला था, जो कि 1898 में है ना, ये देख रहे हैं दार्जिलिंग में, तो ये पहला हुआ कि नहीं।
आपसे पूछा केंद्रावती जल विद्युत परियोजना किस राज्य की प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना है? तो महाराष्ट्र है। तो महाराष्ट्र हमारा हम जानते हैं कि इंद्रावती जल जल विद्युत परियोजना जो है कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। और ये जो है प्रमुख जो है बहुउद्देशीय परियोजना है। शत प्रतिशत सौर ऊर्जा पर चलने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन है? तो दीप है। कौन है? दीप जी हैं। दीप जो है आपका शत प्रतिशत जो है सौर ऊर्जा पर चलता है, पहला केंद्र प्रदेश जो है केंद्र शासित प्रदेश है। देखिए इसमें क्या है ना कि बंग बगलिहार जो जल विद्युत परियोजना जो चलाई जो बना हुआ है वो इस पर क्या है कि पाकिस्तान को आपत्ति है, बस इस पर मतलब कंप्लेन है कि मतलब ये हमको अच्छा नहीं लग रहा इस तरह से, ठीक है, क्योंकि नदी पे ही बनाया गया है जो कि पाकिस्तान में ये नदी जाती है उसी पे बनाना है। ताला जल विद्युत परियोजना जो है किस देश के साथ जो है भारत की संयुक्त परियोजना है? तो भूटान के साथ ये संयुक्त परियोजना बनी है। आपसे पूछेगा केंद्रीय जल विद्युत शोध केंद्र कहाँ स्थित है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि खगवाशला, ठीक है, खगड़वाशला में है जल विद्युत शोध केंद्र। याद किया, केंद्रीय जल विद्युत शोध केंद्र पूछेगा कहाँ है, तब बताइएगा खगड़वाशला। कौन सा स्रोत जो है ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? तो आप याद रखिएगा बायोगैस। तो कौन सा स्रोत जो है ऊर्जा का व्यावसायिक स्रोत नहीं है? तो बायोगैस का है। अगर आपसे पूछे परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्रों में भारत का विश्व में स्थान क्या है, तो आप याद रखिएगा छठा स्थान है। भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का जो प्रारंभ है, शुरुआत है, कब से माना जाता है? तो 1948 में माना जाता है, 1948 ईस्वी में माना जाता है। आपसे पूछेगा कि परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन जो है किस वर्ष हुआ था? तो 1948 में हुआ था, ये ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन भी किया गया था 1948 में, और इसकी कार्यक्रम जो है भारत में परमाणु ऊर्जा का जो कार्यक्रम का शुरुआत भी हुआ था 1948 में, तो गठन तो होगा ही 1948 में। आपसे और सवाल क्या बनता है कि परमाणु ऊर्जा जो है प्रतिष्ठान का गठन कब हुआ? तो 1957 में हुआ था। तो देखिए परमाणु ऊर्जा आयोग गठन कब हुआ? तो 1948 में। अब परमाणु ऊर्जा का प्रतिष्ठान का गठन कब हुआ था? तो 1957 ईस्वी में, ठीक है। अगर आपसे पूछे मुंद्रा, मुंद्रा पावर प्लांट जो है किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में है। तो मुंद्रा पावर प्लांट जो है किस राज्य में स्थित है? तो जीटी गुजरात में। अगर आपसे पूछे तलचर किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो भारी जल संयंत्र के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। कैगा परमाणु विद्युत संयंत्र जो है कहाँ अवस्थित है? तो कर्नाटक में है। ये भी सवाल पूछता है। तो कैगा जो है आप अच्छे से जानते हैं, कैगा कर्नाटक। परमाणु विद्युत संयंत्र अगर पूछते तो आप क्या लगाइएगा? कर्नाटक लगा दीजिएगा। रावता भाट परमाणु, रावता जो भाटा है, भाटा जो परमाणु विद्युत जो संयंत्र है वो कहाँ है? तो राजस्थान। जैसे ही रावा, र से राव, र से राजस्थान, क से कग, क से कर्नाटक, ऐसे याद हो गया। क से कैगा, क से कर्नाटक, रा, रावता, र से राजस्थान, र से रावता, याद हो गया।
अगर आपसे पूछे कलपक्कम परमाणु उपक्रम जो है स्थित कहाँ है? तमिलनाडु में है। तो कलपक्कम परमाणु उपक्रम स्थित कहाँ है? तमिलनाडु में। ये सवाल आपसे डायरेक्ट पूछेगा। भारत में कुल उत्पादित विद्युत में परमाणु शक्ति का भाग कितना है? दो प्रतिशत ही भाग है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। आपसे और क्या पूछेगा, ऊर्जा संरक्षण अधिनियम कब से प्रभावी हुआ? 2001 से प्रभावी हुआ और अच्छे से ये चलाना शुरू किया गया ऊर्जा संरक्षण। एनर्जी स्टैटिस्टिक्स नामक प्रकाशन को समय समय पर निकालता है तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन निकालता है, याद रखिएगा केंद्र सरकार द्वारा निकाला जाता है, केंद्र सरकार के सांख्यिकी संगठन द्वारा। देखिए विश्व के सबसे जो बड़े गैस आधारित विद्युत संयंत्र की स्थापना अगर पूछे भारत के किस राज्य में हो, जो होने जा रही है तो उत्तर प्रदेश में होने जा रही है, आप बहुत अच्छे से जानते हैं। अगर पूछे कैथल, कैथल गुड्डी गैस विद्युत परियोजना जो है किस राज्य में स्थित है तो असम में स्थित है। ठीक है, उड़ान एक गैस आधारित शक्ति परियोजना है जो कि महाराष्ट्र में है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। अगर पूछे वाणिज्य स्तर पर प्रथम सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित की जा रही है जैसलमेर में। ठीक है, आपसे पूछे विश्व का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक देश कौन सा है तो सऊदी अरब है। ठीक है, सऊदी अरब है, ये जरूर ध्यान रखेंगे। भारत अपनी कुल तेल खपत का कितना हिस्सा जो है आयात द्वारा पूरा करता है? तो दो तिहाई तो पूरा करता है ना सर जी, दो बटा तीन, दो तिहाई, दो तिहाई हिस्सा पूरा करता है। अगर आपसे और सवाल बनता क्या है कि पेट्रोलियम पदार्थ की बिक्री के लिए जो पेट्रो कार्ड जो है किस कंपनी द्वारा जारी किया गया है, तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि Bharat B B P C L द्वारा किया गया है, भारत पेट्रोलियम द्वारा किया गया है। देखिए भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल कुआं खोदा गया कहाँ? डिडबोई में। डिडबोई कहाँ है? असम में। कहाँ है डिडबोई? कहाँ है? असम में। तो सर्वप्रथम खनिज तेल कहाँ खोदा गया? असम में खोदा गया, भारत का, याद रखिए राज्य में, असम राज्य में। अब है कलोल, कलोल खनिज तेल उत्खनन क्षेत्र किस राज्य में है? तो गुजरात में, जीटी में है। आपसे और सवाल क्या बनता है कि भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र कौन सा है? तो मुंबई अपतट क्षेत्र है, अपतट क्षेत्र माना जाता है। मुंबई का अपतट क्षेत्र जो होते हैं वहाँ पे भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल क्षेत्र है। अब देखिए मंगला, अगर आपसे पूछे मंगला क्या है तो राजस्थान में एक तेल शोध कुआँ है। तो मंगला क्या है? एक तेल शोध कुआँ है। कहाँ? तो राजस्थान में। ठीक है, आपसे पूछे राजस्थान में खनिज तेल के जो विशाल भंडार हैं कहाँ पाए जाते हैं? बाड़मेर में। बाड़मेर में जो है खनिज तेल के विशाल भंडार पाए जाते हैं। आप जानते हैं मंगला क्या है? तो राजस्थान में एक तेल कुआँ है, मंगला नाम है।
तरल स्वर्ण लोक प्रचलित नामक अगर पूछे तो पेट्रोलियम को कहा जाता है। तरल स्वर्ण लोक प्रचलित नाम किसका है? तो पेट्रोलियम का है। विश्व में खनिज तेल की सर्वाधिक खपत किस देश में होती है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका में होती है। ठीक है, आपसे पूछे खनिज तेल खपत की दृष्टि से विश्व का दूसरा देश कौन सा है? तो चीन है। अगर आपसे पूछे भारत अपनी खनिज तेल आवश्यकता का लगभग कितना प्रतिशत भाग जो है आयात से पूरा करता है? तो सत्तर प्रतिशत जो है पूरा करता है आयात से। आपसे और भी सवाल पूछता है कृष्णा क्रांति, कृष्णा क्रांति का संबंध जो है खनिज तेल उत्पादन से है। कृष्णा क्रांति का संबंध जो है खनिज तेल उत्पादक से है। हाइड्रोकार्बन विजन जो कि 2025 संबंधित है किससे? पेट्रोलियम उत्पादक के संग्रहण से संबंधित है। 2025 हाइड्रोजन कार्बन विजन 2025 जो संबंधित है पेट्रोलियम उत्पादनों के संग्रहण से। अगर आपसे पूछे भारत में खाना पकाने के लिए विश्व के सबसे बड़ा सौर वाष्प प्रणाली कहाँ स्थापित की गई है? तो माउंट आबू में। कहाँ की गई है? माउंट आबू में। विश्व में कोयला उत्पादन में अग्रणीय देश कौन सा है? चीन है। कौन है? चीन है। अगर आपसे पूछे कोयला उत्पादन में देश में भारत का स्थान कौन है, तो आप याद रखिए कितना है, तो तीसरा है। तो आपसे याद रखिए विश्व में कोयला उत्पादन के मामले में चीन है। कोयला उत्पादन में देश में भारत का स्थान कितना है? तीसरा है। अगर आपसे पूछे देश में व्यावसायिक ऊर्जा खपत में कोयला का योगदान कितना है, तो सिक्सटी सेवन प्रतिशत है। कितना है? सिक्सटी सेवन प्रतिशत है। अगर आप पूछे ग्रामीण विद्युतीकरण निगम का स्थापना कब की गई, तो याद रखिए नाइनटीन सिक्सटी नाइन ईस्वी में की गई। ठीक है, ये सवाल पूछता है। आपसे और सवाल पूछेगा भारत में विद्युत के प्रति व्यक्ति, जो व्यक्ति वार्षिक खपत क्या है, तो तीन सौ छिहत्तर यूनिट है, ये जरूर है। आपसे और पूछेगा भारत में लिग, लिग्नाइट कोयला का सर्वाधिक जमाव किस राज्य में पाए जाते हैं? तमिलनाडु में पाए जाते हैं, ये सवाल पूछता है। किसे ब्लैक गोल्ड कहा जाता है? तो कोयला को ब्लैक गोल्ड कहते हैं। ठीक है, तो ये हुए आपके जो है क्या हुआ भारत के खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। और जल्द ही हिस्ट्री का आने वाला है, मुगल आएगा या दिल्ली सल्तनत, इसका प्लेलिस्ट हिस्ट्री का बना हुआ है। अगर मॉडर्न हिस्ट्री नहीं देखे तो देख लीजिएगा। अब चलिए जय हिंद जय भारत, मिलते हैं economics का नया टॉपिक कृषि एवं उद्योग से बाद में। अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें, और जो लाइक और सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए दिल से बड़ा वाला थैंक यू। <laughs> और आप मेरा स्लोगन हमेशा याद रखिए, आप मेरे आप हैं तभी हम हैं, ये हमेशा याद रखेंगे।